सबसे पहले आप हमारे किसान भाइयों को ये बताएँ कि मिट्टी की जाँच का क्या महत्व है और ये क्यों ज़रूरी है।
किसान भाइयों, पौधों की, पौधों को अपनी बढ़वार के लिए कुछ पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है और इसमें विभिन्न प्रकार के पोषक तत्व हैं, जैसे कार्बन है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, पोटास है। कुछ सूक्ष्म तत्व हैं जिनमें जिंक है, मैंगनीज है, आयरन है। ये इस तरह के पोषक तत्व पौधा वायु, जल और ज़मीन, इन तीनों चीज़ों से ग्रहण करता है। जो पोषक तत्व पौधे वायु से लेते हैं उनकी कोई कमी नहीं है, प्रचुर मात्रा में उपलब्ध हैं। इसके अलावा जल और मिट्टी, मिट्टी से जो पोषक तत्व पौधे ग्रहण करते हैं उनमें मुख्य रूप से है नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, पोटास है, कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, सल्फर है और कुछ तत्व ऐसे हैं जिनकी बहुत कम मात्रा में आवश्यकता होती है, जिन्हें हम सूक्ष्म तत्व कहते हैं। तो ये इनकी जो उपस्थिति है ज़मीन में वो लगातार बनी रहे, ये हमारे पौधों के बढ़वार के लिए आवश्यक है। और हमें ये पता चल दे आसानी से कि हमारे खेत में या हमारी मिट्टी में कौन-कौन से पोषक तत्व उपलब्ध हैं और उनकी कितनी मात्रा उपलब्ध है, और हमारे जो हम फसल लेने जा रहे हैं, चाहे वो फील्ड की फसलें हैं या फलदार फसलें हैं या किसी भी प्रकार की फसलें हैं, उनको कितनी मात्रा में पोषक तत्वों की आवश्यकता होगी, इसका निर्धारण के लिए एक बहुत ही अच्छी सरल प्रक्रिया है, वह है मिट्टी का परीक्षण। तो उसमें किसान भाई अपनी मिट्टी का नमूना प्रयोगशाला में लावें और वहाँ परीक्षण करवा के ये पता लगाया जाता है कि उसमें कितने पोषक तत्व उपलब्ध हैं और कितनी मात्रा में आवश्यकता है, उसी के अनुसार किसान भाइयों को सिफारिश दी जाती है।